जी असलाम अलेकुम आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वह है environment temperature sensing कि हम अपने environment में किस तरह temperature को sense कर सकते हैं उसी reading जो हम obtained कर सकते हैं इसकी लिए जो हम sensor use करेंगे ठीक है वह हमारे पास LM35 sensor LM35 sensor यह linear polylethic sensor है यह जो है इसका output है वह analog होता है यह हमें analog reading देगा तो फिर जब यह reading जो हम से गया करते हैं कि हासल कर लेते हैं तो फिर उसको जो हम Celsius में और Fahrenheit में अपने मताबिक उसको convert कर लेंगे तो उससे जो हमारे बदरिडिबल form में environment का temperature ज़ा जाएगा अब बात करते हैं LM35 sensor के बारे में यह हमारे पास यह LM35 sensor है ठीक है आपको अगर मैं करीब से दिखाऊं जा रहा हूं तो यह आप देखने है यह हैना हमारे पास LM35 sensor इसके 3 legs होती है ठीक है यह यह वाली पिन जो होती है यह हमारे पास 5 volt की पिन होती है इसको हमें आप से 5 volt supply करेंगी इसका जो यह पिन है यह ठीक है यह हमारे पास के output रीडिंग किये ठीक है और यह वाली पिन है हमारे पास यह हमारे पास के ground की है यहां से हम 5 volt supply करेंगे यहां से हम ground के साथ इसको connect कर लेंगे और यहां पिर जो हैना हमारे पास output reading होगी और यह output reading आप याद रखें हमारे पास किस तर रीडिंग होगी analog reading हमारे पास इसकी होगी ठीक है ना अच्छा हम क्या करेंगे हम यहां पे M35 को connect करेंगे Arduino Uno के साथ यह हमारे पास Arduino Uno है ठीक है इस पे अगर आप देख ले तो इसके जो इस साइड पे आप जो पे नजर आ रहे होंगे आपको 01 यह हमारे पास क्या RX और TX की पिंज है इसके बाद 23 से लेके 13 तक जो हमारे पास यह डिजिटल पिंज होती है ठीक है इसके इस तरफ अज़र आप देख रहे हैं तो यह हमारे पास जो है analog 012345 है हम LM35 का जो यह दर्म्याने वाले पिंज आउटपुट डीडिंग वाला इसको हम इन छे पिंज में से किसी एक के साथ क्या कर लेंगे करनेट कर लेंगे ठीक है यह फाइफ वोल्ट जो है यह इस सेंसर को जाना प्रोवाइड करना है अगर आपके पास external supply है तो उससे कर लें otherwise जो यह Arduino Uno है तो इसका अगर आप देख लें तो यह हमारे पास जो है इसको अगर मैं इस तरह कर लूँ में भी आपो नजर आजाए यह हमारे पास क्या यहां पर यह पिंज यह फाइफ वोल्ट की पिंज है हमारे पास बुड़ी हुई है एक ground की साथ इसके साथ हम इसको connect कर लेंगे इस Arduino Uno को इसके बाद हम क्या करेंगे कि इसको हम USB के जरीए इसको हम अपने सिस्टम के साथ connect कर लेंगे ठीक है और इसके बाद क्या करना है कि Arduino जो आईडी हमारे पास software है integrated development environment में जाके इसके अंदर हम coding करेंगे ठीक है तो आप वीडियो को जाना continue रखें आपको जाना में step by step इससब की connectivity और जो है uploading जो software है इसका अपना code वह भी मैं आपको दिखाता है इसके साथ अच्छा यह मेरे पास जो है jumper wise है यह आप देख सकते हैं कि यह मेरे पास jumper wise है male to female है ठीक है मैं यह तीन jumper wise है इसको मैं इसके साथ लगा देता हूं ठीक है एक pin यहां पी लग गई और एक pin यहां पी लग गई आरडीनों के साथ दो भी और अगर आप चाहते हैं कि इसको breadboard के साथ जो है ना वो लगा दें तो अब यह हमारे पास breadboard है इसको भी जो है ना आप इसके साथ लगाके आप अपना काम निकलवा सकते हैं अच्छा अब यह देखें तो यह मेरे पास white color की जो pin है यह फाइफ वोर्ड में जाएगा तो यह जो white color की pin है यह मैं 5 वोर्ड के साथ लगा देता हूं ठीक है यह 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 यहां पे पिर यह जो red color का port हमारे पास है यह pin जो है इसको जो है ना आप हम इने इसको यहां पर ग्राउंड का पार्डे में लागाना कफ इसको मैं यहां पर ग्राउंड में लगात न कि है इसको आप UP education I 5 अधिकिते की इसको आपने अधर हम कर लिक्ता कि यह बाद को जाइना ना तो यह बहार आपको यह वालड जापिन है यह फ़ायफोल लगेगा यह आपको ग्राउंड लगेगा और यह क्या आउट पुट को गा ना ऑउट पुट होगा ग्रेकलिस की वाएर है इसको मैं एनलाफ पिन्स की बी एनलाफ पिन के साथ जाए उसको मैं connect कर देता हूँ for example मैं इसको connect करता हूँ A1 के साथ ठीक है यह connect हो गया इसके बाद फिर यह केबल जो है यूजबी केबल यह मैंने और इसको जो है इसके साथ लगा लेते हैं ठीक है यह हमारी connectivity हो गया अब चलते हैं देखते हैं कि हमारा जो है system जो है वहाँ पे जात जरी इसके अंदर programming करते हैं अच्छा अब वह हम आगे हैं Arduino IDE के पास यहां पे आप देखें कि यह जो coding आपको नज़र आ रही है तो जैसा कि आपको पता है कि जो अनलाग रीडिंग होती है वह mostly floating points होती है तो मैंने यह पर दो वेडियाबल्स डेक्लियर किये यह बन्हें क Grade टी एक हमारे पास है कीजैनाफ पे यह इस को किया ना यहां दिन किये नैत सिक्स हंडिट इसको पोड़द होता है और उसके Guardians एया जह एनलोग रीट जो है हमारे पास एवन है जैसे कि मैंने आपको दिखाया था कि ऑड़कुट एनलाग पिन है एन्थिवाइड सेंसर की वह हमारे पास एवन में लगा हुआ अर्टिनों के वह वहां से रीड हो कि यहां पर वेरियेबर टीम इस्टोर हुआ है फिर मैंने कहा कि है आ च्था था यहां कि यहां किया है कि अकुल हं। कि अज ख voucher मैं किया का किया तरष की अ उसुक्त है को कि एक इसकी जो अ जो हाँ हैं नेडिस की शीयू की साख्या हम कहां को हम क्या तरदेर मेंना Зबाया नेडिंब journée पर स시ट यह हमारे फोंग तो कर दिये हैं इसको करने के लिए जो है हमारे पास यह यह तैबलाश के लिए हैंаемся करने के लिए यह कि लिए घ्र रोगाएजा गया हूँ अब अब आपके अब दीज है अब इसको जो है मैंने क्या करना है कि इस केबल को मैंने शिस्टम के साथ लगा दिया है इसको मैं यह पे प्लग करता हूं ठीक है तो यह अन हो गया है अब जाते हैं सिस्टम के पास इसको अप्रोड करते हैं ठीक है और देखते हैं कि हमारे पास इसकी क्या वेड़ आ रही है इसको करने के पाट 22.95 ठीक है अब मैं क्या करता हूं कि कि इस सेंसर के उपर जो है ना मैं अपनी फिंगर्स टिप्स को जो है ना वो टश करता हूं ताकि जो मेरी जो बॉड़ी टेंप्रेशर है ठीक है उसको जड़ा ये कैच कर लो ठीक है तो आप देख रहे हैं वापे कि क्या होना है वेल्यू जो है ना वो डिफिनिशियेट हो जा रही है ठीक है ना शिक्स्टी के लिए इसकी इनलाओ वेल्यू है ट्रिक्री सेंट्री ग्रेट जो है वह हमारे पास इसका आप जैसे ही जहें मैं अपनी फिंगर्स को अठाता हूं ठीक है तो आप देखें कि इस किस तरह इसकी बिज्स में नहीं आती है कि इसकी बिज्स में नहीं कि इसकी बिज्स में नहीं कि इसकी जाएगा और इसकी बिज्स तक आगए तो यह हमारा एल्म 25 सेंसर है तो यह था हमारा अगर आपकी कोई पीडी है तो आप काईने जो है ना वो कर लें तो इसको मैं जैल डिज्ड़ एसको इसके लाव अगर वीडियो आपको पसंगे लाइक करें सब्सक्राइब करें चेंगों शेयर करें दोस्तों के साथ